दोस्तों, कहते हैं कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इस वाक्य का विश्लेषण मैं कुछ इस प्रकार करता हूँ, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मैं नारायण सिंह बिष्ट आज आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लाया हूँ जो सच्ची तथा मेरी ज़िंदगी से मिलती जुलती है। दोस्तों, मैं इस बात की परवाह नहीं करता कि आप कितने निर्धन हैं या आप कितने बुद्धिमान हैं। मैं ईमानदारी से यह मानता हूँ कि मैं आपसे अधिक निर्धन और कम बुद्धि वाला इंसान हूँ। मैं इस बात की परवाह भी नहीं करता कि आप कितने निराश या हताश हैं। मैं ईमानदारी से मानता हूँ कि मैं आपसे अधिक निराश और हताश इंसान हूँ। मेरा एक अच्छा मित्र गोपाल भंडारी मुझसे कहा करता था, आप पानी में गिरने से डूब नहीं जाते, आप तभी डूबते हैं जब आप वहीं पर रुक जाते हैं। वो यह भी कहते थे, हताश होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन आप अपने आप में हताश मत होइए। आपको गिरा दिया जाए तो आप हारे हुए नहीं हो, आप तब हारते हो जब आप गिरने के बाद नीचे पड़े रहते हो। सच पूछो तो मैं इस बात को मानता हूँ। बात तब की है जब 1998 में मैं सेना में कंप्यूटर कोर्स में गया। मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि मैंने कैसे सेना में कंप्यूटर कोर्स किया। खैर, मैं अब इससे आगे की बात बताता हूँ। जब कोर्स करने के लिए मैं मेघालय की राजधानी शिलोंग पहुँचा तो वहाँ पर मेरी मुलाकात कोर्समेट सिपाही गोपाल भंडारी से हुई। उस वक्त मैं अगरतला से गया था तो गोपाल भंडारी मणिपुर की किसी यूनिट से आए थे। कोर्स में कुल बत्तीस सिपाही थे। मैं सब सिपाहियों से सीनियर होने के नाते मुझे क्लास का लीडर बना दिया गया। तो स्वाभाविक है, जब मैं लीडर हूँ तो मुझे सब लोग जानते थे। नवंबर का महीना था, शिलोंग में काफ़ी ठंड होती थी। दूसरे दिन हमारा इंट्रेंस टेस्ट होना था। नियम ये थे, जो टेस्ट पास करेगा वही आगे का कोर्स करेगा। दूसरे दिन टेस्ट हुआ तो बत्तीस में से पच्चीस लोग ही टेस्ट पास कर पाए, सात लड़के टेस्ट पास नहीं कर पाए, जिसमें मैं भी एक था। क्लास लीडर और टेस्ट में फेल। गोपाल भंडारी टेस्ट में सबसे अच्छे अंक प्राप्त करने वालों में से थे। ये बात जब गोपाल भंडारी को मालूम चली तो वे मेरे पास आए और कहने लगे, आप निराश ना हों, मैं आपके साथ हूँ। अभी आप लोगों से पूछा जाएगा कि टेस्ट पास नहीं करने वाले लड़के कोर्स करना चाहेंगे या फिर कोर्स छोड़ना चाहेंगे, तो आप कोर्स करने के लिए अपनी सहमति देना, बाकी आप मेरे ऊपर छोड़ देना। मैंने ऐसा ही किया, कोर्स करने के लिए हामी भर दी और मुझे आगे कोर्स करने की अनुमति मिल गई। उस दिन से गोपाल भंडारी और मैं मित्र बन गए। गोपाल भंडारी और मैंने अपनी अपनी चारपाई एक साथ लगा ली। तब से गोपाल भंडारी और मेरा कामकाज एक साथ चलने लगा। गोपाल भंडारी मणिपुर से इंग्लिश मीडियम से पढ़े होने के कारण उन्हें अंग्रेजी का अच्छा ज्ञान था, तो उन्हें अंग्रेजी में कोई कठिन कठिनाई भी नहीं होती थी। मैं हिंदी मीडियम से पढ़ा होने के कारण मुझे खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, क्योंकि कंप्यूटरी जो भाषा है वो वो अंग्रेजी की होती है। यह बात गोपाल भंडारी अच्छे से जानते थे।
गोपाल भंडारी ने मुझसे कहा, आपने मुझ पर विश्वास किया है तो यह मानकर चलिए कि विश्वास कर लेने के बाद सफलता आसान हो जाती है। आपको पता नहीं है कि आप क्या कर सकते हैं, लेकिन मुझे पता है कि आप क्या कर सकते हो। इसलिए आप मेरे हिसाब से चलेंगे तो निश्चित ही आप सफल हो जाएँगे। इतना कहने के साथ उन्होंने मुझे प्रतिदिन अपने क्रियाकलापों में शामिल कर लिया। हम लोगों ने अपनी दोनों चारपाइयों को मिलाकर एक कर लिया। वे मुझे रात के ग्यारह बजे तक सोने नहीं देते और सुबह तीन बजे उठाकर पढ़ाई करने के लिए जगा देते। यहाँ तक कि मेरी चाय और नाश्ता की व्यवस्था भी खुद करते थे। मुझसे कहते थे कि तुम सिर्फ अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। होते करते तीसरे हफ्ते में हमारा प्रोग्रेस टेस्ट हुआ तो मैंने टेस्ट पास कर लिया। टेस्ट पास तो किया ही, मैंने अपने अपने पिछले एक महीने की पढ़ाई में अपने पीछे आठ लड़कों को छोड़ दिया। मेरी प्रोग्रेस देख गोपाल भंडारी काफ़ी खुश हुए, लेकिन पढ़ाई के मामले में उन्होंने मुझे कोई ढील नहीं दी। कहते थे अभी दिल्ली बहुत दूर है, आप सारी किताबों को रट डालो और ए से लेकर जेड तक के सारे शॉर्टकट की को याद कर लो, तब देखो आप। मैंने वही किया। फिर अगले एक महीने बाद सेकेंड प्रोग्रेस टेस्ट की तैयारी में जुट गया। समय आया, टेस्ट हुआ, टेस्ट का रिजल्ट आया तो मुझे टॉप टेन में जगह मिल गई। उस दिन गोपाल भंडारी की खुशी का ठिकाना नहीं था। उसी दिन मैंने गोपाल भंडारी को लाईमुखरा के एक मारवाड़ी होटल में लंच की पार्टी दी थी। दूसरे दिन हमारे क्लास में ओ आई सी कैप्टन शर्मा आए, जो काफ़ी खुशमिजाज व्यक्तित्व के थे। आते ही उन्होंने मुझे खड़ा किया और कहने लगे, आप एंट्रेंस टेस्ट में फेल थे और आज टॉप टेन में कैसे पहुंच गए, तुम क्या खा रहे हो? तो मैंने शालीनता से गोपाल भंडारी जी के मार्गदर्शन का हवाला दिया तो वो काफ़ी खुश हुए। उन्होंने हम दोनों को शाबाशी दी और कहने लगे, इंसान को अगर सही दिशा मिल जाए और उसमें चाहत हो तो क्या नहीं कर सकता। इसी प्रकार अगले एक महीने बाद फाइनल टेस्ट होना था। सभी लोगों की पढ़ाई जोरों में थी। गोपाल भंडारी की तरफ से मुझे कोई रियायत नहीं थी। आखिरकार कोर्स खत्म हुआ और फाइनल टेस्ट हुआ। टेस्ट के बाद हम सभी लोग अपने अपने यूनिटों को चल दिए। दो महीने बाद रिजल्ट मिला, जिसमें मुझे अल्फ़ा ग्रेड मिला था। मुझे लगता है जिसमें सारी मेहनत गोपाल भंडारी जी की लगी हुई थी। अगर भगवान ने गोपाल भंडारी जैसे शख्सियत से मेरी मुलाकात नहीं कराई होती या उन्होंने मेरी मदद नहीं की होती तो मैं कुछ और ही होता। क्या होता पता नहीं, क्योंकि मैं तो सेना में जीडी का सिपाही था। मेरे लिए गोपाल भंडारी एक महान व्यक्ति थे। मैंने जाते वक्त जब उनका धन्यवाद व्यक्त किया तो वे कहने लगे, दाई, वे मणिपुर के नेपाली थे, मैं उम्र में उनसे बड़ा था, तो मेरे लिए दाई शब्द का प्रयोग करते थे, क्योंकि नेपाली में दाई को भाई माना जाता है, बड़ा भाई माना जाता है। तो वो कहने लगे, दाई, मेरा मानना है जब तुम किसी के लिए काम करो ना तो उसे पूरी शिद्दत से करो। अगर तुम पूरी तरह से काम नहीं कर सकते हो तो फिर पूरी तरह से बाहर आ जाओ। मैंने भी वही किया। तो दोस्तों, आज की कहानी आपको यह समझने में मदद करेगी कि किसी भी कार्य को करने के लिए चाहत का होना बहुत ज़रूरी है। सही दिशा और चाहत का समागम हो जाए तो इंसान ना हताश होता है और ना ही निराश। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर और लाइक कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर लिख दीजिएगा। जय हिंद, धन्यवाद।